नमस्कार आप देख रहे हैं नीजबर इंडिया आपके साथ मेहू का जोल नरायन शिर्वात करेंगे खबरों की मद्य प्रदेश में एक बड़ा हादसा हो गया यहां के धार जिले में खियाफ्टे से भरी बस नर्मदा नदी में गर गई इस हादसे में 15 लोगों को बचा लिया गया है जबकि अब तक 13 श्रव बराबत किये जा चुके हैं इस घर्टा पर राजुके पूर मुखे मत्री और कॉंग्रिस के सीनिय और नेता कामनात ने कहा कि वीश्वर से सभी साफ़ों रखने की काम ना करते हैं उन्हों ट्वीट करते हुए का कि धार जिल में खल घाट में नमदा नदी में सवारियों से भरी एक बस के गिरने की दुखत जानकारी मिली संसद का मौनसुन सत्रा से शिरू हो चुका है यह 12 अगस तक चलेगा इस बार के मौनसुन सत्र में कुल 18 बैटके होंगे और 24 बिल पेश किये जाएंगे मौनसुन सत्र से पहले रवीबार 17 जुलाई को सरकार के ओर से बलाएगे सरदली बैचक में विपक्षी दलो ने करी 25 मुद्दो पर सरकार से चर्चा की मांग की है सरदली बैचक में पीम मोदी की शामिल नहीं होने पर कॉंग्रस निशाना साधा और कॉंग्रस निता जोयराम रमीश ने इसे लेकर तवंच कसा 12 अगरस तक चलने वाले संसर सत्र के दौरान राश्पती और उपर राश्पती दोनों एहम सहमेदानिक पदों पर के लिए चिनाव भी होनी है और आज राश्पती पद के लिए चिनाव हो रहा है रविवार्पुर सरदौली वेटरक में 36 दलों के निता शामिल हुए इनमें बीजोपी, कॉंग्रस, ट्यम्सी, न्सीप, ड्यम्क, सपा, बस्पा, आर्जिटी और रने दलों के नितागन शामिल हुए इस बेटरक के बाद राजसभा में विवपक्ष के निता और कॉंग्रस सांसर्द मलिकार जुन खर्गे ने कहा कि विवपक्ष के उरसे 25 बदो पर बैस की माँग है जिनमें 13 मुद्धे उनकी पार्टी की तरफ से उठाए जानी है मुख्य रुप से महंगाई, अगनिपत्य योजना, बेरुजकारी, केंडर जाज जनसी का दुर्प्यों की गिर्टी कीमत के मदर ज़र अर्फिवस्ता की सिपी जैसे मुद्धे शामिल है राश्पती चुनाव में इस बार एंटी की मीदवार, द्रौपदी मुर्मु का पलरा, विपक्ष की मीदवार, यिश्वन सिनहा की तुलना में भारी नज़र आ रहा है क्योंकि विपक्ष की कुछ पार्टियों ने भी मुर्मु को समर्थन देने का अलान किया है बीजेपी ने जैसे द्रौपदी मुर्मु का अपना मीदवार बनाया, कुछ विपक्षी पार्टियों अभी उनके साथ हो गई द्रौपदी मुर्मु के पक्ष में कौन-कौन है बीजेपी ने मीदवार बनाया है, जिसके पास करीब 4.5 लाख वोट है वही, YSR कॉमिस के करीब 45,000 वोट भी होने मिलनाते है बीजेडी, जेडियू, ये सभी जो दल है, वो मुर्मु के साथ नज़र आ रहे सुभा 10 बजे से वोटिंग शुरू हो चुकी है, 5 बजे तक वोटिंग होनी है UP के मुखे मंत्री योगी आधितना सबसे पहले वोट डाल चुके है आम जंता पर आसे महंगाए का बोज बढ़ गया है GST काउंसल के बैटर के बाए सरकार ने कई प्रोडॉक्स और सर्विसस पर टेक्स के रेट में बतलाब कर दिया है जिसकी विजो से आज से आपको नई रेट देने होंगे और नई टेक्स चुकाने होंगे बता दें कि कई सारे समान पर ज्यादा GST चुकाना होगा GST काउंसल ने आमाद्वी पार्टी के इस्तिमाल वाली कई चीजों पर टेक्स रेट बनाने का फैसला किया तो कई समानों में मिल रहे है GST चूट को ख़त्म करने का फैसला किया है आपको तादे कि GST की नई दरे आज से यानी के अथार जुलाई से लागू हो रही है तो आप जान लिजे कि आज से कौन-कौन से सर्विसिस और प्रटेक्स पर आपको ज्यादा पैसे कर्च करने होंगे पाकेट बंद और लेवल वाले प्रटेक्स पर 18 फीस्ती की दर से GST लगाया गया है वही पहले इस पर से 5 फीस्ती की दर से टैक्स लगता था इसके लावर नारियल पानी पर 12 फीस्ती और फुटवेर के कच्चे माल पर भी 12 फीस्ती GST की नई दरे लागू होंगी मशली, दही, पनी, लसी, शहद, सुखा, मखाना, सुखा, सुखा, सुएबिन, मटर जैसितवाद, गिहूँ और अन्या नाज तता मुर्मुरों पर अब 5 परतीशत GST लगेगा शावन मास के पहले सोमार पर शुधालों को जन सलाब उमन गया सुखा से ही लाइन में खड़े होकर अपनी बारी का अंदजार कर रहे हैं भक्त काफे जादा कुछ नजर आ रहे थे मंदिरों में भक्तों के लाइन लगी हुई है, सिद्पीट बाबा गौरिशंकर मंदिर का गौरफ शालेती हास रहा है राज अहर्श्वरदन की राज में एक हजार पुजारी यहां पर पूजा करते थे, कर्णाव शेहर में सिद्पीट बाबा गौरिशंकर का मंदिर श्रावस्ति के सभी शिव मंदिरों पर जलाबिशे करने के लिए शिव भक्तों का तांता लगा सभी शिव मंदिरों पर सावन के पहली सुमवार को शिव भक्तों का तांता लगता हूँ नजर आया इसको लेकर प्रशासन पूरी तरल से अलर्ट रहा और सिस्टिवी कैमरे से निगरानी भी रखी गई पीपल कोटी विश्णूगार जल विद्यूत परिज्रक की कारेदाई संस्ता टीएच डीसी द्वारा हेलंग में टिंचिंग ग्राउंड का निर्माण किया जा रहा है लेकिन हेलंग गाउं के कुछ रामने द्वारा टिंचिंग ग्राउंड बनाने का विरूद किया जा रहा है। लेकिनी सच्वालाई भी है। और रोड चोडी करन के दोरान हमारा जो साधन साहिकारी समिति का गोदाम था। वो भी टूट गया था। पसुपालन चोकी थी वो भी टूट गई। और जो हमारा कॉपरेटिव बैंक है। तमाम जो गाउं की जो ये छोटी-छोटी जो हमारी स साधाय थी उनके सारे कारेलई टूट गए थे उनका पैसा हमको भिला हुआ था। और नियाइज बंचत अस्तर पर हमको कारेलई बनाने थे। लेकिन हमारे पार जमीन नहीं है। और जिस जमीन के भी बाद में इन लोगों ने कभजा कर रखा है। ये सारी जमीन सरकारी बनाए जाए। जिसके अनुमती मिली है और खेल का मैदान उनके द्वरा बनाने नहीं दिया जा रहा है। तो उसी के एक रभ्म है आज हम यहाँ पे आए थे। मेरे गाओं में सो प्रतिसत ऐसी समाज रहता है। और हमारी जो ग्राम पंचैत की जो सीठ है वो हमारी OBC में कर दी गई है। पिछडे वर्ग में। और हमारी समस्था है हमने आपत्ती भी लगाई। उसके बाद भी हमारी कोई सुनवाई नहीं की गई। और उसके बाद हमें कहागा कि फिलाल यही रहेगा। अगर कोई नामांकन नहीं आता है तो फिर पुनेविचार करा जागा। अब पुनेविचार कब करा जागा यह हमने नहीं पता है। हमारी सरकार से रिक्वेस्ट है कि हमारी ऐसी समाज का ही यहाँ पर परधान बनाया जा और यह सिट खाली ना छोड़ दी जा खानपूर के जुमनपुरी गाउं में एक पती नेक रेकलेश के चलते रात के समय अपनी पत्नी की गला दबा कर हत्या कर दी आरोपी खुद धाने पहुँचकर अपना अरजुन कबूल करता हुआ नजर आया है पुलिस ने आरोपी करासत में लिया है इस पुरी इमामने की चानमिन में जुर गई है उतरकाशी के गंगोत्री धाम से आगे गंगा उधा मुस्तल गौमुक जा रहे थे जल भनी दो व्यक्ति व्यक्ति साथ में थे जो कि गंगोत्री से कुल तीन किलोमीटर पर एक व्यक्ति की हार्ट टेक आने से मौत हो गई जिसकी मौत हुई उसका नाम प्रताब बताये जा रहा है जिसकी उम्रित 54 साल है वहीं दिली का रहने वाले बताये जा रहा है गंगोती नेशनल पार्क चेक पोस्ट के इंचार राजविरावत ने और उसकी टीम मौके पर पहुँचके रेस्किल करके गंगोती धाम की अस्पताल में पहुचाया लेकिन उसे बहुत खूशित कर दिया गया लूट की वारदार से संसरी लगातार पहल रही है ग्यात बदमाशों ने युवक से बाइक लूट ली मुबाइल फोन लूट लिया वारदात को अंजाम देकर लूट रे फरार हो गए पिडित के सुच्टा के गंटे बाद मौके पर पुलिस पहुची धाने पर करहने वाल पुलिवीत में भाई के बच्चों को देखने गई बहन को भाई के सरस्वाल वालर उसके पत्नी ने गाली कलोच मार पीट कर पिता के साथ गई बहन और उसके पिता के साथ भी जम कर मार पिटाई की है दूसरी बेटे की सरस्वालार है सरसुर को बहु के भाईयों ने रास् दिवर्या में किसान परिशान है सुखे की आठ से सभी डरे हुए है ऐसे में ग्रामणी महिला सावन के इस महीने में भगवान शिव से गुहार लगा रही है कि बरसात हो और उनकी फसलों को पानी मिल सके गौरी वजार थानशेतर के पोखर भिंडा गाओं के बाहर मंदर के पास दरजुनों के तादात में महिला इनाज रही है गीद का रही है एक दूसरे को पानी से भी को रही है और भोले नाज से पानी की खुहार लगा रही है पतेपर जिले में ICSI 10 वी बोड का परिक्षा परणाम आती ही बच्चों में खासा उसा दिखाई गया सभी परिक्षातियों ने बोड परिक्षा में वेतनी परणाम लाने ही तो जम करते यारी है किती जिसका रजर्ट देखने को मिला परिक्षा परिक्षा परणाम आने से पहले जहां विद्यार्तियों के ध्यापकों में उत्सुकता नजर आई तो महीं छाट चात्रों के बीच कोतुवर माचा रहा आईसी एसी दसवी बोड परिक्षा में विद्यालेयर प्लेवेस इंग्लिश स्कूल की कोमल कौसाधान ने 98.6 प्रतीशत अंग हासिल का पर द्यालने में सरवोचिस्थान प्राप्त किया लिलुमॉल के बाहर करणी सेरय कर जमकर ववाल हुआ है अनुमान चालसा पार्ट पढ़ने को लेकर ववाल हुआ मौके पर प्रुस प्रशासन हालत को काभू किया पिछले का इंजिनों से लगातार अरजगता को लेकर लिलुमॉल के सुरक्षा में पीएसी तनात कर दी गई है अरजगत तत्वों के उपर ड्रोन से निगरानी भी रखी जा रही है आपको तादें कि पिछले दिनों नमास पढ़ने का वीडियो वारल हो था जोती पत्रकारों को भी पीट चुकी है आप उतादें कि ऐसे भी आरोप लगरी ने कहीं बार छूट मिल चुकी है इनके उपर भश्टरचार करने का आरोब भी लगा तो अपने कारले से आलमबाग बसद्य पर तनात कर दी गई पत्रकार को पीटने के मामले की बोस ने एरम रहे डीके गर पर दबा बना कर जोती के फेवर में रिपोर्ट लिकवा दी थी लेकिन अब ये पूरा वीडियो वारल हो रहा है जुसके आधार पर जाच की बात की जा रही है लखनो कुशेद पत के मिलिनियम कॉम्प्लेक्स के पास खड़ी इर्फान सुलंकी की गाड़ी पर हमला हुआ है मिलिनियम कॉम्प्लेक्स के पास खाली गाड़ी थी और इर्फान की क्रेटा कारी बताई जा रही है विधायक इर्फान सोलंगी अपने गाड़ी पार करके किसी काम से कई हुथ जब गाड़ी पर हमला हुआ इंस्पेक्टर थाना सुषान्थ गोल्फ सिटी शलैन्थ गिरी ने बता है कि इस चीज किसी से इर्फान सोलंगी इस पार का सिश्बार का पीछे का शीशा टूटा पुलिस के सामने ही चले वाले को धमकाती हुई नजर आ रही है जिसके आधार पर रिपोर्ट दर्ज कराने के रिपिडित पहुंचा थान और इसे के साथ फिलाल खबरों में इतना ही आप बनी रही है नियूस वल इंडिया के साथ